आज केंद्र के नेतृत्वाधीन आदरणीय प्रधानमंत्री जी का सात साल का कार्यकाल पूरा हुआ। विगत सत्तर वर्षों में देश ने जो भी पब्लिक प्रॉपर्टी बनाए, पीएसयूज बनाए, गवर्नमेंट प्रॉपर्टी बनाए, सात साल में इस सरकार ने उन तमाम गवर्नमेंट सेक्टर्स को, पीएसयूज को बेच देने का काम किया। हम सबको जानते हैं कि रेल का स्टेशन से लेकर, रेल से लेकर, एयरपोर्ट से लेकर बीमा कंपनियां, कोल कंपनियां, लोहे की कंपनियां, जो हेल है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, जो तेल की कंपनियां, जो बैंक्स है हमारे नेशनलाइज्ड, ये तमाम चीजें इन सात वर्षों में बिक गई। और ये पूरा का पूरा जहां 35% बेरोजगारी बढ़ी सात वर्षों में, वहां पैंसठ प्रतिशत बढ़ोतरी हुई पूंजीपतियों के कमाई में, पूंजी में। यही है सात साल, देश कंगाल, लोग बेहाल। सात वर्षों में इस देश के जो भी संवैधानिक संस्थाएं थी, उस संस्थानों पर कई तरह की चीजें थोपी गई। जो आपसी भाईचारा था, बंधुत्व था, उस बंधुत्व को तोड़ा गया। संप्रदाय के नाम पर, वर्ण के नाम पर, वर्ग के नाम पर लोगों का आपस में लड़ाया गया। किसानों के अधिकार छीन लिए गए, नौजवानों के रोजगार छीन लिए गए, महिलाओं की आबरू लूट ली गई, बच्चों के भविष्य खराब कर दिए गए। स्वास्थ्य सेवा हम लोग देखें, एक विपत्ति काल में स्वास्थ्य सेवा को अलग रखते हुए केवल और केवल राजनीतिक हित के लिए और सत्ता लोलुपता के लिए लोकतांत्रिक ढंग से चुनी हुई सरकारों को तोड़ देना, निर्वाचित विधायकों को खरीद लेना, ये भारतीय जनता पार्टी का अपना एक सात साल का उपलब्धि रहा।
ईश्वर ना करे, तीन वर्ष बाद फिर हम लोगों को इसी तरह के नेशनल डिजास्टर अलायंस जो है, या हम कह सकते हैं कि राष्ट्रीय आपदा का जो गठजोड़ है, उस गठजोड़ को पुनः लोग चुन पाए। बहुत हुई महँगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार। ये जो नारा लगता था, अस्सी रुपए का सरसों तेल आज दो सौ रुपए, पैंतालीस रुपए का डीजल आज सौ रुपए, यही है महँगाई। किसानों के खेत छीन लिए गए, किसानी समाप्त हो गई। हमको लगता है कि भाजपा का ये सात साल का शासन देश के सत्तर साल की कमाई हुई पूंजी को पूंजीपतियों के हाथ में लुटाने का काम किया गया। सात लोग इस देश का पैसा फ्रॉड करके इस सरकार के मातहत बाहर भाग गए। कहा गया विदेशी काला धन? पहले आपने नोटबंदी से मारा लोगों को, जीएसटी से मारा, रोजगार से मांग मारा, एक भी आज तक कोई उपलब्धि नहीं है, केवल भाषण के सिवा। राशन नहीं है घरों पे, लेकिन आदरणीय प्रधानमंत्री जी का भाषण जरूर है। और भाषण भी ऐसा भाषण कि लोगों के सम्मान पे आहत करना, लोगों को सीधा सीधी टारगेट करना, जो भी सरकार के खिलाफ बोले उस पर विभिन्न धाराओं में केस लादना, जुल्म करना, ये ये सात सालों की उपलब्धि है। हम समझते हैं अब बहुत हो चुका। जिस प्रकार 2019 में Jharkhand में हेमंत सोरेन जी के नेतृत्व में, गुरु जी के मार्गदर्शन में हम लोगों ने इस कुशासन को रोकने का काम किया था, अभी बंगाल में उसी का एक स्वरूप और सामने आया जब ममता दीदी ने भाजपा के इस कुचक्र को तोड़ा था। और 2024 को हमारा पूरा विश्वास है देश के अमन पसंद और लोकतंत्र पसंद लोग एक निर्णायक फैसला देंगे। इन सात वर्षों में 700 भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय बन गए नोटबंदी के बाद भी।
और सभी कार्यालय में जो रिपोर्ट आ रही है, भाजपा अपने ही खुद के घर को चोरी करके बनवाती है। 700 से लेकर 2000 स्क्वायर फीट तक का घोटाला होता है। यह है भारतीय जनता पार्टी की उपलब्धि। कितने हजार करोड़ का भाजपा का मुख्यालय बन गया। आज देश की तमाम पार्टियां भाजपा के इस प्रत्याशित जो वेल्थ है, उस वेल्थ का जो जरिया है, उन जरियादारों को भी समझ जाने का काम की है। इसलिए पुनः हम कह सकते हैं कि ये सात साल देश कंगाल, लोग बेहाल, हम लोग पूरे सरकार को जानते हैं कि और तीन साल में रा, रहा सहा जो कुछ भी है, अब जो पीएसयूज हैं, जो हमारे अपने बैंक हैं, जो हमारी जमीनें हैं, जो हमारा भविष्य है, जो रोजगार के साधन हैं, उन तमाम चीजों को इन तीन सालों में भी ये सरकार बर्बाद करने पर तुली रहेगी। हम लोगों को 2024 के बाद भारत का पुनर्रचना या हम कह सकते हैं कि पुनर्निर्माण का काम शुरू करना पड़ेगा। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जोहार।
news अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें facebook और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।